हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त प्रीति आपके साथ। आज हम बनाएंगे एकदम टेस्टी और हेल्दी खट्टा मीठा खजूर गुड़ का अचार। आइए रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर ली है 250 ग्राम खजूर। सबसे पहले हम खजूर के पीस कर लेंगे। इसके हम गुठलियाँ अलग निकाल देते हैं। इसके पीस आप जैसे भी करना चाहें वैसे कर सकते हैं, या तो आप इस तरीके से लंबे लंबे पीस कर लीजिए, या फिर आप इसे छोटे टुकड़ों में काटना चाहते हैं तो वैसे पीस कर लेंगे। आप अपने मन चाहे खजूर के पीस करके तैयार कर लेंगे। सर्दियों के मौसम में हमें खजूर का सेवन किसी भी तरीके से करना चाहिए। आप इस तरीके से खजूर का अचार बनाकर रख सकते हैं, जो कि बहुत ही टेस्टी भी होता है और हेल्दी भी होता है। स्पेशली खजूर का अचार बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। यदि आपने खजूर को पहले धोया है तो आप इसे हल्का सा लगभग 10 से 15 मिनट के लिए धूप ज़रूर दिखा दें, क्योंकि हमारे अचार में पानी का अंश बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। यदि पानी का अंश होगा तो जल्दी से ख़राब होने का डर रहेगा। पानी यदि बिल्कुल नहीं होगा अचार में तो आप इसे लंबे समय तक अचार को स्टोर करके भी रख सकते हैं। देखिए, मैंने खजूर के सब पीस करके तैयार कर लिए हैं। अब मैंने यहाँ पर लिए हैं नींबू। मैंने यहाँ पर लिए हैं थोड़े से बड़े साइज़ के नींबू है, इसलिए मैंने यहाँ पर 5 नींबू लिए हैं। नींबू को पहले मैंने अच्छे से धो लिया है। हमें नींबू का रस निकालना है। यदि आपके नींबू छोटे साइज़ के हो तो आप थोड़े से ज़्यादा भी ले सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर गैस पर एक पैन रखा है। इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच देसी घी। घी हमारा मेल्ट हो गया है। इसमें हम डालेंगे गुड़। मैंने यहाँ पर लिया है 120 ग्राम गुड़। गुड़ की मात्रा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। यदि आप नींबू के रस की मात्रा थोड़ी सी बढ़ा रहे हैं तो आप उसको बैलेंस करने के लिए आपको उसमें गुड़ की मात्रा बढ़ाना होगी। अब हम गुड़ को एकदम स्लो फ्लेम पर अच्छे से मेल्ट होने देंगे। आज हम जो खजूर का अचार बना रहे हैं वो गुड़ के साथ बना रहे हैं, जो कि बहुत ही हेल्दी होता है। इस तरीके से हम खजूर का अचार शक्कर के साथ भी बना सकते हैं। कैसे बनाते हैं इसका भी मैंने वीडियो आपके साथ शेयर किया है, जिसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। गुड़ को पहले आप चाकू से कद्दूकस करके लेंगे तो जल्दी से हमारा गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। देखिए, गुड़ को हमने चाकू से कट करके लिया था, बहुत ही जल्दी हमारा गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें डाल देते हैं नींबू का रस। नींबू के रस की मात्रा भी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। यदि आप अचार ज़्यादा रसीला चाहते हैं तो आप इसमें नींबू के रस की मात्रा बढ़ा सकते हैं। यदि आप रस बढ़ाते हैं नींबू का तो इसमें आपको गुड़ की मात्रा भी बढ़ानी होगी, क्योंकि खट्टा मीठा आपको टेस्ट बैलेंस करना होगा। नींबू के रस को भी हम गुड़ के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। साथ ही इसमें जो हमने खजूर के पीस करके तैयार किए थे वो भी डाल देंगे हम। गुड़ के साथ सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पे हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल कम कर देंगे। अब हम इसमें कुछ चटपटे से मसाले डालेंगे। इसमें हम डालेंगे लगभग 1 से 1.5 टेबल स्पून सादा नमक। नमक की मात्रा अचार में बिल्कुल भी कम नहीं होनी चाहिए। हाफ टी स्पून काला नमक, दो पिंच हींग, हाफ टी स्पून भुना हुआ जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर। मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर। हमने इसमें काली मिर्च का पाउडर डाला है, आप चाहें तो डालें, नहीं तो आप लाल मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन आप डालेंगे तो टेस्टी लगेगा अचार। हल्का चटपटापन अचार में हमारे अच्छा लगता है। सभी मसालों को हम खजूर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। खजूर को हम हल्का सा सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। लगभग हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए पकाना है, ज़्यादा पकाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। हमने इसमें जो है नम, नरम वाले ही खजूर लिए है, बहुत जल्दी से हमारे खजूर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। आप यदि इस तरीके से अचार बनाते हैं, इसमें पानी का बिल्कुल भी यदि हाथ नहीं लगा है तो आप इसे लंबे समय तक भी स्टोर करके रख सकते हैं। देखिए लगभग मैंने सात से आठ मिनट खजूर को अच्छे से पकाया है। हमारे जो खजूर है वो अच्छे से सॉफ्ट भी हो गए हैं और उसकी कंसिस्टेंसी भी एकदम परफेक्ट है। यदि आप ज़्यादा रसीला पसंद करते हैं तो आप इसमें नींबू के रस की मात्रा बढ़ा सकते हैं। ठंडा होने पे थोड़ा सा ये और गाढ़ा हो जाएगा। खजूर के साथ सारे मसाले अच्छे से एब्जॉर्ब हो गए हैं। अब हम यहाँ गैस को बंद कर देंगे। देखिए हमारा एकदम चटपटा सा खट्टा मीठा खजूर का अचार बनकर तैयार है। आप इसे ठंडा होने के बाद किसी कांच के बाउल या बर्नी में निकाल लीजिएगा। लंबे समय तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.